नमस्कार दोस्तो शर्मार की वीडियो में आपका फिर से स्वागत है चलिए आज बास करते हैं बहुती दिल्चस्प आइसलेंड के बारे में इस आइसलेंड का नाम है रामरी आइसलेंड ये रामरी ऐसलेंड का जो एरिया है वो कवर्ड है बहुत ही बड़े और हंटिंग क्रोकोडाइल से यानि कि खुंकार और बहुत ही बड़े क्रोकोडाइल से तो चलिए इस ऐसलेंड से जुड़ी आज आपको हिस्ट्री की एक कहानी सुनाता हूं जो की सची घटना पर आदारी थे इस घटना को सुनकर अच्छी अच्छो के रोंग्टे खड़े लाते हैं तो सबसे पहले तो दोस्तों मेरे सेनल को सब्सक्राइब कीजिए बैल आइकन पर क्लिक कीजिए और लाइक कीजिए तो दोस्तों क्या हुआ था कि ये दिप्ते विश्विद में दूसरे दिप्ते विश्विद में 1945 यानि दो फरवरी 1945 को चोद्वा बिटिस कंपेंगन द्वारा जापानिस लोगों पर यानि कि जापानिस आर्मियों पर हमला किया गया था तो जापाने इस आर्मी जो थे उन लोगों से डर कर रामरी आइसलेंड में अपना कमपेंगन बरा लिया था यानि कि रामरी आइसलेंड में चले गए थे छुपकर चोधवी बिटिश सेना से बचने के लिए और उन्होंने अपना यहाँ कैम्प लगा दिया था लेकिन उनको नहीं पता था कि जो रामरी आइसलेंड है इसमें एक सॉल्ट वॉर्टर है तो सॉल्ट वॉर्टर के अंदर जो यहाँ के बड़े-बड़े मगरमच है वो इतने ज्यादा खतरनाक थे दोस्तों कि इसके बारे में उनको हलकी सी भी भना कना थी मगरमचो का शिकार बनी पूरी आर्मी बटालियन क्या हुआ था दोस्तों कि लगबग 2,000 जापानिस सैना थे जितने भी आर्मी थे टोटल 2,000 थे तो 2,000 में से 1980 मगरमच का शिकार हो गए बाकी बचे 20 वो अपनी जान बचा कर भागेगी से ला किसी तरीके से तो जो 20 में से जो भी बचकर वापस आये उनमें से उन्होंने बताया कि उन्हों मगरमचो ने इतने जादा खतरनाक तरीके से उन लोगों पर हमला किया था हाला कि सभी सेनों के पास बंदूके थी अच्छे-च्छे हतियार थे उसके बावजूद भी कम से कम 2000 में से 1980 सेना के जो आर्मी थे वो उनका शिकार हो गए थे और जो 20 बचे थे वो वापस आगे जिन्दा हो कर तो उनमें से एक सेना दक्षी ने बताया था कि मरगरमच्छों ने उन सभीयों को जिनको शिकार मना उतनी बुरी तरीके से मारा था कि उनके पेट में जाकर भी जो आर्मी थी उनकी चीखे निकल रही थी कि वो मरगरमच्छ के पेट में थे उसके बावजूद भी उनकी चीखे निकल रही थी तो ये थी गटना रामरी एसलेंट की जो की दित्ते विश्च दूसरे विधित्ते विश्च में दे यूद के दोरान घटी थी ये दित्ते विश्च 1945 फरवरी के महीने में घटा था जो मगरमच्छ थे लगबग 500 पाउंट से लेकर 2230 पाउंट तक के वजन के थे और उनकी जो लंबाई थी वो 17 फिट से लेकर 23 फिट तक की थी तो दोस्तों गिनीज बुक ओफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में भी रामरी ऐसलेंट का नाप कही ना कही दर्ज है कि उनके जानवरों ने यानि के रामरी ऐसलेंट के जानवरों ने खासकर मगरमच्छ ने सबसे जादा इंसानों को मारा है सबसे जादा वहाँ पर स्कॉर्पियन भी है और खतरनाग मच्छर भी इनिसे मली रेफल था है उनके अलावा सबसे खतरनाग जीव है क्रोकोडाइल वहाँ के जो मगरमच्छ है उनने सबसे जादा इंसानों को मारा है और इसी वज़े से गनीज बुक ओफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में कही नकाई रामरी ऐसलेंड का नाम दर्च है तो बताइए दोस्तों आज की वीडियो मेरी कैसे लगी अच्छी लगी हो तो सबस्क्राइब किये जएगा और बैल आइकन पर ज़रू किलिक करिए जगा और लाइक करिएगा सजेशन बॉक्स में सजेशन करिएगा कि मैं किस तरह की वीडियो आपके लिए सामने पेश करूँ धन्यवाद दोस्तों